नमस्कार, स्वागत आपका Haryana News चौबीस पे। मैं हूं Munna Lamba, मेरे सहयोगी प्रिंस लांबा के साथ। हम मौजूद आज रोहतक में और रोहतक जाट भवन और जाट धर्मशाला में मौजूद हैं। और मेरे पीछे आप देख रहे हैं ये हरियाणा के खापों के प्रधानों की एक सभा का आयोजन किया गया था। पूरे हरियाणा के लगभग सभी पंचायतों के खापों के प्रधान यहाँ आए हुए हैं। आज उन्होंने आंदोलन को लेके चर्चा की है। क्या चर्चा हुई है, कम से कम दो तीन घंटे की इनकी वार्ता हुई है। अंदर क्या हुआ है, क्या बात निकल के आई है, इनसे जानते हैं। इससे पहले आपको सबको पता होगा, मोदी जी ने नब्बे मिनट और पिछहत्तर मिनट का भाषण दिया। आप सबको पता होगा, संसद में सबको संबोधन किया। उन्होंने किसानों के बारे में कहा, छोटे और बड़े किसानों के बारे में कहीं ना कहीं आपस में बांट दिया। और ये भी जानेंगे छोटे और बड़े किसान क्या होते हैं इनसे, और एक किसानों को संज्ञा भी दी है, नई एक परिभाषा दी है किसानों को, वो भी जानेंगे। और हम आपको बताना चाहेंगे कि मोदी जी लगातार नब्बे और पिचहत्तर मिनट में किसानों को समझाते रहे, कानून के बारे में जानकारी देते रहे। एम एस पी के बारे में भी उन्होंने काफ़ी बात की, लेकिन कहीं ना कहीं स्पष्ट शब्दों में उन्होंने एक टूक जवाब दिया था कि एम एस पी कानून वापस नहीं होगा, किसी भी सूरत में एम एस पी लागू रहेगा। लेकिन उसके बाद इन्होंने ये जो खापों के प्रधान हैं, इनका क्या फैसला है, इनसे भी जानते हैं। और भी बहुत बातें हैं, हम लगातार इनके संपर्क में रहते हैं और इनसे बातचीत करते रहते हैं, आप तक इनकी बातें पहुंचाते हैं। जी, सबसे पहले हम जानते हैं प्रधान जी, आप बताइए क्या नाम है खास?
मेरा नाम हरदीप सिंह अहलावत, प्रधान चौरासी खाप रोहतक।
रोहतक से जी। जी, क्या लगता है नब्बे और पिचानवे मिनट का भाषण मोदी जी का, आज आपकी सभा हुई है, उन्होंने एक बार भी ये नहीं कहा कि एम एस पी कानून को लेकर हम कुछ करेंगे, क्या लगता है?
देखो ऐसा ही है, अब हमने इसी बारे में आज कम से कम चालीस पचास खाप जो है ना इनकी आज मीटिंग थी और इसी बारे में हम निष्कर्ष पर काफ़ी कई घंटे से इसी बारे में बातचीत चल रही थी। अब भाई किस तरीके से क्या हो सकता है, किसी न किसी तरीके से कोई भी किसी मामले की गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। और जो है ना हमने किसी निष्कर्ष पर ऐसे नहीं लगता मामला कोई मामला सुलझ जाएगा, तो हम यही चाह रहे थे कि भाई किसी न किसी तरीके से मामला सुलझ जाए। हम चाहते हैं, हम ये नहीं चाहते कि वहाँ इतना लंबा वो चले, हम चाहते हैं कोई ना कोई मामले का समझौता हो। और इसी बारे में हम डिस्कस कर रहे थे। और हमने जो है ना दोबारा सत्रह तारीख को दस बजे पूरे हरियाणा, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, राजस्थान और इन सब की जो मीटिंग बुलाई है, सत्रह तारीख में सुबह दस बजे हम दोबारा फिर मीटिंग करेंगे और इसके बारे में फिर निष्कर्ष निकालेंगे और भाई किस तरीके से कोई ना कोई समाधान निकलना चाहिए।
जी प्रधान जी, मैं आपसे जानना चाहूँगा, कहीं ना कहीं जो खापे हैं, एक तो आप मोर्चाबंदी कर रहे हैं दिल्ली में, दूसरा आप गांव-गांव में जा रहे हैं और छोटी बड़ी पंचायतें कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं कहीं हर आदमी तक पहुंच के सरकार को घेरने की कोशिश तो नहीं है? हर आदमी को जागृत किया जाए, गांव-गांव में पहुंच के अलग जगाई जाए, हर गांव में, हर चौ चौराहे पे, हर राज्य में पंचायतें हो रही हैं, तो कहीं ना कहीं सरकार को चारों तरफ से घेरने की कोशिश तो नहीं की जा रही है? आप
देखिए, आप तो खुद ही समझदार हैं। आज भी आपने देखा हमारी चालीस खापों की जो पंचायत हुई है, हम यही चाहते हैं कि इसके अंदर जो हमारा Kisan जिसकी ये समस्या है इसको ठीक करवाने के लिए और तीनों जो कानून है उनको रुकवाने के लिए और उसके ऊपर जो हमारा विचार है कि भाई एक दूसरे से सांप भी मर जाए लाठी भी ना टूटे, वो काम ये लोग करना चाहते हैं। जो इनका सत्रह तारीख को फिर दोबारा एक बारी बैठ के मीटिंग होगी और सभी खाप के एक एक दो दो आदमी जिम्मेवार आदमी रोहतक के अंदर ही आएंगे।
जी क्या नाम है जी आप?
नाम तो रामकर्ण सोलंकी है, प्रधान पालम तीन सौ साठ।
तीन सौ साठ। Thank you जी। जी प्रधान जी, मैं आपसे जान लेता हूँ, आप विधायक भी रह चुके हैं, बीजेपी के साथ भी रह चुके हैं, बीजेपी समर्थन वापस भी ले चुके हैं आप अपना। अब क्या लगता है, अस्सी दिन से लगभग ज़्यादा हो चुके हैं आंदोलन को, क्या लग रहा है काफ़ी लंबा आंदोलन चलने की संभावना लग रही है, सरकार का कहीं मूड नहीं है कि कानून हम वापस लेंगे, अब तक ऐसा कोई भी निकले, कहीं से कोई बात निकल के नहीं आई है। आप भी प्रधान हैं बहुत बड़ी खाप के, बताइए
ऐसा है कि आज हमने इसी मामले में ये चालीस खापों के प्रधान मुख्य आदमी आए और आज डिस्कस करा कि सत्रह तारीख को सुबह दस बजे तमाम हरियाणा, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, राजस्थान तमाम खापों के प्रधान मुखिया और भिन्न भिन्न समाज के अलग अलग हर समाज के प्रमुखों को यहाँ मीटिंग बुलाई है सत्रह तारीख को सुबह दस बजे इस समस्या का समाधान के लिए। और कोशिश करेंगे उस दिन हम डिस्कस करके कोई महत्वपूर्ण फैसला लेंगे और उस दिन बैठ के सब ऐसे विचार विमर्श करेंगे।
जी। लगातार आप खापों में जाते हैं, बातचीत कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं सरकार पे अब तक एक बार भी ऐसा नहीं लगा कहीं सरकार आपके प्रेशर में अब तक आई है या कोई मूड लग रहा है उनका कि कानून हम वापस लेंगे, अब तक ऐसा कुछ दिखा नहीं है। और आप लगातार अभी आपके TikriBorder से सारे बॉर्डर पे संख्या कम लग रही है, लेकिन कहीं ना कहीं गांव के अंदर ज़्यादा सक्रिय हैं सभी प्रधान, वहाँ प्रधान कम, तो ये क्या है, गांव के अंदर प्रधान सक्रिय इतनी क्यों है हर राज्य के हर गांव में?
आप ये क्यों कह रहे हैं अब सरकार जो तक नहीं रख रही, सरकार दो ढाई साल के लिए इसको पेंडिंग रखने के लिए सहमत होगी। सरकार नैतिकता की हार स्वीकार कर ली, इसलिए सरकार ने तो मानना पड़ेगा। इतना बड़ा जन आंदोलन, दुनिया का सबसे बड़ा जन आंदोलन है, सरकार ने मजबूर होकर मानना पड़ेगा। तीनों काले कानून वापस करने पड़ेंगे। वेट फॉर सम टाइम, थोड़ा इंतजार और कर सकते हो आप, करना पड़ेगा, सरकार को झुकना पड़ेगा इस इतने बड़े लोकतंत्र के आगे।
जी आज कितनी खापे यहाँ आई हुई हैं?
ऐसा है, चालीस खापों की जो ना आज ये मीटिंग रही है और आज डिसाइड इसलिए नहीं कर पाए, कुछ खापें नहीं पहुंच पाई थी, कुछ असमंजस थी क्यों आज कल यहाँ पे पांच मौतें हुई हैं आपस में गोलियां चल के, उसकी वजह से ये मान बैठे कि कहीं पोस्टपोन ना कर दियो। इसी वजह से हमारी जो है ना बाकी सत्रह तारीख को एक सर्व जातीय सर्व खाप और प्रमुख लोग, बुद्धिजीवी Kisan भी होंगे उसमें और खापों के सभी अध्यक्ष भी होंगे। ये रोहतक चौरासी के प्रधान हरदीप जी ने भी, भी आपको बताया बताया कि भाई हम जो है ना सबको इनवाइट करेंगे। और ये बैठक इसलिए रखी गई है कि खापें हमेशा संवाद का विषय रखती हैं। खापों ने जब हमेशा ही, चाहे दो पक्ष की बात हुई, जो दो समाजों की बात हुई, चाहे सरकार और जो अनाज किसानों के बीच की बात है, तो हम सब लोगों का आज विषय यही था कि भी अब इतने लंबे जो एटी डेज हो गए हैं और अब तक कोई समाधान नहीं हो रहा, तो इसमें अपनी आगे की भूमिका के बारे में क्या विचार रखा जाए। दूसरी बात, सरकार का भी अड़ियल अड़ियल रवैया और आज हमारे किसान संगठन है उनका भी जो ना बहुत सख्त बात बनी है कि भाई हम नहीं झुकेंगे किसी तरह भी। तो खापों के प्रमुखों ने आज ये बनाया कि छत्तीस बिरादरी के, ये ध्यान करना, एक भी जाति का उस दिन प्रमुख लोग नहीं बचेगा जो नहीं आएगा, होगी वो प्रमुख लोगों की। ये आम मीटिंग नहीं है, आम जन को नहीं बुलाया जा रहा है, इसमें प्रमुख लोग ही आएंगे, चाहे खाप अध्यक्ष होंगे, खाप के सेक्रेटरी होंगे, और छत्तीस बिरादरी के प्रमुख लोग, चाहे वो रोड समाज है, भाई आए हुए हैं रोड समाज से, चाहे वो ठाकुर समाज से हैं, हीर, गुजर और वाल्मीकि, ब्राह्मण, इवन हर तबके से उस दिन जो है ना हमने, हमारे पास उन प्रमुख लोगों के उत्तर भारत के जो लोग हैं उनके नंबर हैं, उनको इनवाइट करेंगे और सत्रह तारीख को डिसाइड करेंगे कि भाई हम किसान प्रमुख लोग जो बैठे हैं किसान संगठनों के, उनसे क्या रिक्वेस्ट की जाए और सरकार से क्या उम्मीद की जाए, उस पर निर्णय लेगी सत्रह तारीख को सभी खापें, क्योंकि ये इश्यू बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो चुका है समाज के लिए भी, क्षेत्र के लिए भी, ऊपर से किसानों का काम आ रहा है, सरकार ने भी अपना रेवेन्यू का नुकसान हो रहा है। हम नहीं चाहते कि अभी ये बात बहुत बड़ी रहे और मैं आज इस आपके माध्यम से सरकार से भी एक विनती करता हूं कि इस बात को जब तक हम सत्रह को करते हैं जो डिसाइड करें, उससे पहले भी सरकार इनको न्योता दे सभी किसानों को बातचीत का। ये एक साल से जो बातचीत बंद है वो अच्छी बात नहीं है, एक एक महीने से जो बातचीत बंद चल रही है उसका जो है ना अच्छी बात नहीं है, ये संतोषजनक बात नहीं है, वो संवाद तो चलना ही चाहिए था।
Thank you. तो सत्रह तारीख को यहाँ मीटिंग होने जा रही है। मेरे साथ सभी खापों के चालीस खाप के प्रधान मौजूद हैं और जाट धर्मशाला रोहतक में दोबारा से मीटिंग होगी। कुछ खापों के प्रधान यहाँ पहुंच नहीं पाए। जी मैं आप जानता हूँ जी, प्रधान जी ने बताया अभी संवाद संवाद को लेकर बात करें, कहीं ना कहीं बंद है आपका संवाद, ठीक है, जब तक संवाद नहीं हुआ बात नहीं बढ़ पाएगी। आपने कहा अट्ठाईस जनवरी आई, वो देखा हमने, छब्बीस जनवरी आई, वो भी देखा हमने, आंदोलन कम हुआ आपका, फिर तेज हो गया आंदोलन। हर जगह से मतलब कहीं ना कहीं हर चीज़ हम देख चुके हैं। संवाद जब तक नहीं होगा जब तक बात बनने वाली नहीं है। किस तरीके से देख सकते संवाद कैसे होगा, कौन शुरुआत करेगा संवाद की?
देखिए, आज जो रोहतक में यहाँ जाट धर्मशाला में चालीस खाप पंचायतें इकट्ठी हुई, इस बात पर भी चर्चा हुई। फिर राकेश टिकैत जी ने कहा दो अक्टूबर का समय आगे का दे दिया। कल बहादुरगढ़ में उन्होंने ये कहा भाई सर्दी में ये आंदोलन शुरू हुआ था और सर्दी में ही सरकार मानेगी, भाई किसान की भाषा में, एक सरल भाषा में उन्होंने ये कहा। तो आज तेरह फरवरी है और इक्यासीवां दिन है। छब्बीस जनवरी दो हज़ार छब्बीस नवंबर दो हज़ार बीस को शुरू हुआ था। छब्बीस नवंबर दो हज़ार बीस को DelhiKuch जब किसानों ने किया था, आज इक्यासीवां दिन है और सत्रह तारीख को यहाँ मीटिंग रखी गई है, इन्हीं बातों को लेकर रखी गई है। सत्रह फरवरी को जाट धर्मशाला में दो सौ बीस से ज़्यादा किसान शहीद हो चुके हैं और किसान को और काम भी है, खेत का काम भी है, और भी काम है, शादियों का सीजन भी आता है, अपने बच्चों को शादियां भी करनी है, उनके लिए खरीदारी भी करनी है, तो क्या रूपरेखा हो, किस तरीके से हो। और जो किसान, जो राजा हर्षवर्धन के समय से ये खापों का इतिहास चलता आ रहा है, जो पुराने राजा महाराजा, आज के पी एम और सी एम, अदालतें जो फैसला नहीं कर पाई, वो मसले वो खापों ने सुलझाए हैं। खाप पंचायतें पंच परमेश्वर के रूप में आ, उस बात में, उस पंच परमेश्वर की पद्धति में विश्वास रखती हैं और खाप पंचायतों ने एक बड़ा इनिशिएटिव लिया है। और जैसे हरियाणा के दूसरे हिस्सों में खाप पंचायतें एक्टिव हैं, ऐसे ही हरियाणा में के उत्तरी हरियाणा में हमने खाप पंचायतों को गठन का और सक्रिय करने का एक अभियान छेड़ा है। और मैं उत्तरी हरियाणा खाप का संयोजक हूं और उसमें काफ़ी खापें लगती हैं। और सत्रह तारीख को यहाँ जाट धर्मशाला रोहतक में सत्रह फरवरी को बड़ी संख्या में पूरे उत्तर भारत की खाप पंचायतें उसमें शिरकत करेंगी, उनके अध्यक्ष शिरकत करेंगे। और ख़ास तौर पे जो यू पी है, राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, पंजाब है, हरियाणा है, उत्तरी भारत से कोई भी खाप का प्रतिनिधि नहीं छूटेगा। और जातियों के जो प्रतिनिधि हैं, जैसे राजपूत समाज है, कंबोज समाज है, गुज्जर समाज है, राजपूत समाज है, रोड समाज है, सभी से एक बात करी जाएगी, एक सोच करेंगे, विचार करेंगे भी इसका समाधान क्या हो। और बातचीत का जो डेडलॉक लगा है वो डेडलॉक कैसे टूटे और कैसे सरकार से ये फैसला किसान हित में और देश हित में ये फैसला करवाया जाए। और किसान पूरा मजबूत, किसान के जो इरादे हैं वो हिमालय की तरह ऊंचे और चट्टान की तरह मजबूत है। और फैसला इस बात को लेकर भी आज खाप पंचायतों ने एक बात करी है, भाई खाप पंचायतों की एक जिम्मेवारी है, जवाबदेही है, और खाप पंचायतें ही बड़े स्तर पे किसान नेताओं को बुलाकर रैलियां करवा रही है। आपको पता है, आप जनाधार जो आपने पाया है वो कहीं खाप पंचायतों का बहुत ज्यादा देखने में मिला है। और पूरे हरियाणा में किसान, मजदूर, गरीब, मजलूल, छोटा आड़ती, मुनीम, पल्लेदार, नौजवान पूरे एकजुट होकर निकले हैं और सभी को लेकर, सभी को, सभी जातियों को साथ लेकर, सभी वर्गों को साथ लेकर और पूरे उत्तर भारत के साथ ये शुरुआत हुई है। इसके बाद पूरे देश के स्तर पे ये बात होगी।
Thank you जी। जल्दी जी, क्या कहेंगे?
हाँ राम।
तीन चार घंटे यहाँ मीटिंग चली, आज कोई निष्कर्ष नहीं निकला और यहाँ लगभग बहुत खापें आई हुई आज जाट धर्मशाला रोहतक में, तो क्या लगता है?
देखो जी, पहली बात तो सारी खापें आज नहीं आड़ पाई, लगभग चालीस के करीब खापें, कुछ संगठन यहाँ पे मौजूद हैं, इसीलिए आज हम किसी निष्कर्ष पर नहीं पहुँच पाए। और इसी करके हाउस सेक्रेटरी हमारे सर्वजातीय रोगी खाप के सेक्रेटरी हैं, नफे सिंह जी ना लंबा कौन करते। तो आज हमारी जो मीटिंग में फैसला लिया गया ये इसलिए लिया गया कि सोलह तारीख की सर छोटू राम जी की जयंती है जो पूरे देश में बड़ी धूमधाम से मनाई जाओगी।
ठीक,
उसके बाद सत्रह तारीख को इसी जगह दस बजे का समय जितनी भी उत्तर भारत की खापें हैं उनके सभी के प्रधान और जितने संगठन उत्तर भारत में या फिर खास करके हरियाणा में काम कर रहे हैं, चाहे वो किसी भी बिरादरी के लिए काम कर रहे हो, सभी को खुला आमंत्रण है। वो सारे आएंगे और अपनी बात रखेंगे। उसके बाद कोई बड़ा डिसीजन लिया जाएगा और उसके बाद ही किसी चीज़ का खुलासा किया जाएगा।
Thank you जी आपका। जी सर, मैं आपसे जान लेता हूँ, सरकार की तरफ से डेडलॉक लग चुका है आपकी बातचीत का। सरकार ने कहा आगे कोई बातचीत नहीं है और एक महीने से आपकी बातचीत भी बंद है। तो आपने कहा, खापों ने अभी बोले थे प्रधान जी, हम चाहते हैं सरकार का काफ़ी नुकसान, हमारा भी नुकसान हो रहा है, ये बातचीत यहाँ ख़त्म हो जाए। अस्सी दिन से ज़्यादा बैठे हैं किसान, तो कहीं ना कहीं दो दिन में सरकार भी समझेगी और हम अपनी रणनीति कहीं ना कहीं सकारात्मक रूप में लेके आ रहे हैं। क्या कहेंगे इस चीज़ को लेकर?
सर, इसी बात पर हम चिंतन कर रहे थे कि सरकार ने आंखें मूंद ली हैं और हमारा आंदोलन लगातार चल रहा है और अब तक तो किसान संगठनों का खापे सहयोग दे रही थी, अब सहयोग एकजुट खापे एकजुट होकर और उसमें अपनी रणनीति बनाएंगी और सरकार कैसे मानेगी उसके लिए हम सारी खापों को संगठित करेंगे, कमेटी बनाएंगे, उत्तर भारत की सभी खापों को इकट्ठा करेंगे और उनकी कमेटी बना के फिर सरकार और किसान संगठनों से बात करने के लिए हम इसका एक मैदान तैयार करेंगे। सरकार तो चुपचाप बैठ गई और आ, किसान संगठन ने क्या करे जब सरकार नि, निमंत्रण के लिए बुलाती नहीं है। अब तक तो उम्मीद थी कि कुछ समाधान होगा, लेकिन अब उम्मीद नहीं दिख रही है। आगे हमारे किसान बैठे हैं, खेतों का काम भी चलेगा, कटाई का टाइम आ जाएगा पाँच दस दिन में, तो काफ़ी मेहनत कर रहे हैं लोग, तो कितने दिन तक चलेगा ऐसा ये बताइए। तो इसलिए हम अब एक नई रणनीति बनाकर सारी खापे इकट्ठे होकर सरकार को घेरने की कोशिश करेंगे कि कैसे मानेगी सरकार।
जी क्या नाम है?
कपूर सिंह सरावत, बिरोड़ बारा खाप प्रधान।
बिरोड बारा खाप के प्रधान कपूर सिंह। चालीस खापे आई थी बाबा, हाँ। क्या लग रहा है? बहुत बुजुर्ग हैं आप, भी प्रधान हैं, बहुत पंचायतें देखी हैं, बड़ी खापे आपने अध्यक्षता की है और फैसले भी किए हैं बड़े बड़े, लेकिन ये फैसला कहीं ना कहीं काफ़ी दोहराई पे आप आके खड़ा हो चुका है। सरकार पीछे हटने का नाम ले रही है और आप भी पीछे हटने का नाम नहीं ले रहे। किस तरीके से बात सुलझाई जाएगी? आज आपकी बड़ी खापों की पंचायत थी, कोई फैसला हुआ नहीं, सत्रह तारीख का फिर आपको आना पड़ेगा, क्या फैसला होगा वो तो भविष्य के गर्भ में, क्या कहेंगे?
हम ये कहेंगे सरकार को काफ़ी दिन हो गए बैठे और ये मान नहीं रही सरकार, और ये सरकार मानेगी, जरूर मानेगी, मानना पड़ेगा। हम छत्तीस बरादरी की अपनी खापों की पर पंचायत सत्रह तारीख को बुला रहे हैं और उसमें यह निर्णय लिया जाएगा अगर सारी खापें इकट्ठी हो गए और इस पर फैसला लें और बढ़िया लें, और राज ने भी मानना पड़ेगा, जरूर मानना पड़ेगा। खापें की बातें मानी गई हैं। राजा हर्षवर्धन के टाइम ते ये खापे चले आ रही हैं और ये छत्तीस बरादरी के लिए न्याय किया करें और ये कोर्ट में फैसले नहीं होते जो ये न्याय करते हैं।
हम्म ये न्याय करते
हाँ, ये न्याय करेंगे और जरूर हुआ जल्दी जल्दी और ज़्यादा बढ़ाने की मेरी कोशिश नहीं।
जी अभी
मैं देशवाल खाप प्रधान चौधरी शिवधन।
जी, thank you ji. Sir क्या कहेंगे, क्या लगता है?
मैं ये कहूँगा कि मैं जो है ना कई दिन से इसमें सक्रिय हूँ, अस्सी दिन हो गए हैं, आप वहाँ भी मिलते हो।
हाँ जी,
ये जो है ना मूछ का सवाल होगा यूनियन का और सरकार का, और ये पेच फंस गया।
मुझ बिल्कुल, हाँ, लेकिन सरकार तो कहीं ना कहीं एक महीने से बातचीत बंद कर चुकी है आपके साथ।
जबकि से वही तो, हाँ वही तो हो गया ना, मूछ का सवाल मान लिया ना, उनने कह लिया दिया ना ये आओगे तो तो अब ये जो है ना जब दो पार्टियों का हमारे पंचायत में या दो गांवों का या दो डिस्ट्रिक्टों का विवाद हो जाता है तो हम पंचायत उसको जो है ना उसका बीच का रास्ता निपटा निपटाती है।
हाँ, तो ये एक बड़ी समस्या आ रही है आप। सही है जी, सही है,
यूनियन वाले भी हठधर्मी कर रहे हैं और हमारी सरकार भी कर रही है। अब हम जो है ना खापे अपनी सत्रह तारीख को मीटिंग बुला रखी है, हम इसका जो है ना रास्ता जो है ना करेंगे। सरकार हमको बुलाओगे, हमने पूरा जो है ना उत्तर भारत में जहाँ से खापे हैं सारी वो बुला रखी है। हम इसको
कोई ना कोई बड़ा फैसला है सरकार के खिलाफ।
हाँ अब जो है ना हमें सरकार के खिलाफ नहीं, अपने इसके जो है ना समाज को बचाने के लिए हम सरकार के खिलाफ नहीं है पंचायत ना जो प्रजा होती है।
समाज को बचाने के लिए
तो ये दो दिन तीन दिन बीच में जो बचे हैं, तो उस दरमियान सरकार को क्या कोई संदेश, क्या कहना चाहेंगे?
सरकार को संदेश यह है कि जो है ना ये इसने जो है ना बात करनी चाहिए थी, इतने दिन हो गए हैं, मतलब उनको भी कहता यूनियन वाले को भी हठधर्मी छोड़ देनी चाहिए। अब उनका तो ठीक है, बड़े बड़े आदमी लीडर बने हुए हैं, जो जो बेचारा जो डेढ़ है अब एकड़ का दो एकड़ का वो वहाँ पर बैठा है, वो जिसने रोज तैयार करके रोज खाना पड़ता है उसका क्या होगा, उनने भी वो करना चाहिए। हमने पंचायतों ने खाप पंचायतों ने ये करना है कि इस आंदोलन को हम कम से कम जो है ना हफ्ते या दस दिन में इसको जो है ना निपटा के और इसका फैसला करवा कर अपने घर आ जाएं और सरकार भी ठीक रही। अभी अब हमने पंचायती फैसला करवाना है इनका, ये जो फंस गया पेच इसने हम सुलझाने की जो है ना सत्रह तारीख को रणनीति तैयार करेंगे और मेरा जहाँ तक ख्याल है हम इसको सुलझा लेंगे।
अपना परिचय दे दो।
हम्म जी, क्या नाम?
चौधरी राजपाल कलकल, प्रधान कलकल खाप।
प्रधान कलकल खाप जी, क्या कहेंगे, आप भी प्रधान हैं।
ऐसा जी, हम ये चाहते हैं मध्यस्थता के अंदर दोनों का मुँह का सवाल बन रहा है, सांप भी मर जाए लाठी ना टूटे, समाज भी हमारा है, सरकार भी हमारी है।
ठीक है जी,
जितना अब आगे कटाई का सरसों की बुरा का चल जाएगा। दो हज़ार सोलह के अंदर क्या हुआ था, खापों ने फैसला कर दिया था कि इकतीस मार्च तक आंदोलन पोस्टपोन कर दिया था। कुछ हमारे बीच में शरारती तत्व आ गए,
अपनी राजनीति घुमाकर चमकाने के लिए बत्तीस लड़के भी गुजरवा मर गए, ना हमें डिमांड पूरी, ना हमें आरक्षण मिला और बत्तीस जान गवा दी। और आज उस आरक्षण के मुद्दे पर कौम पचास साल पीछे चली गई।
और हजारों बच्चे जेलों में बंद भी हैं,
हजारों बच्चे जेलों में बंद हैं जिनके केस के लिए खापों ने ही लास्ट में उनको कंप्रोमाइज कराकर केस भी ड्रा कराए हैं।
ड्रा करवाए हैं।
आज हम ये चाहते हैं कि आज समाज उसी कागार पर बारूद के ढेर पर बैठ गया है, अस्सी दिन हो गए।
बिल्कुल,
अगर सरकार कुछ बात सरकार झुके, कुछ हमारे हम झुके, दोनों के। हमारा पंचायत का काम क्या होता है, जो दो ग्रुपों का फैसला कराती है, कुछ उसको दबाती है, कुछ उस पक्ष को दबाती है, और बीच में कहते हैं जो हम फैसला करेंगे वो तुम्हें मान्य होगा। और दोनों पक्ष उस पर सहमत हो जाते हैं कि भाई जो पंचायत फैसला करेगी हम उसके ऊपर मान्य होंगे। हम ये चाहते हैं किसान संगठन से भी और सरकार से भी जो छत्तीस बरादरी का फैसला हो, सरकार को भी और किसानों को भी, आंदोलन को जो कार्य है उनको भी वो मानना चाहिए। हर धर्मी ना सरकार ने करनी चाहिए। राम का नाम लेकर करते हुए राम राम कि राम मंदिर बनेंगे, राम तो किसान के अंदर बैठा है। सुबह कोई भी काम करता है राम का नाम लेकर करता है, हल जोड़ता है, पानी भरता है, सुत्ता उठता है, धरती माता तुस्कारता है। मोदी के अंदर मैं स्पेशली कहता हूँ, राम का नाम जरूर लेता है, उसके अंदर अहंकार रूपी रावण बैठा है। मोदी अपना अहंकार रूपी रावण को त्याग करे, राम को अंदर में बिठा ले और ये देख ले किसान भी अपने हैं, देश भी अपना है। इन लोगों ने कुर्सी दी है, कुर्सी से उतारना जानते हैं। तो हम ये फैसला करेंगे सरकार को भी मान्य हो और किसान संगठनों को मान्य हो और लोग दिल्ली के अंदर ज्यादातर दिक्कत में ना रहे।
Thank you साहब। तो मेरे साथ ये चालीस खापों के प्रधान बने होते हैं। आज यहाँ पंचायत का आयोजन किया गया था और यहाँ पे कहीं ना कहीं जी जी क्या कह रहे थे?
धर्मपाल हुड्डा, पूर्व खाप हुड्डा प्रधान।
Thank you साहब। तो यहाँ पे चालीस खापों के प्रधान बने होते हैं। आज यहाँ को फैसला हुआ नहीं है, निष्कर्ष निकला नहीं है, लेकिन सत्रह तारीख को उत्तरी भारत के सभी यहाँ खापों के पंचायतों के प्रधान यहाँ आने वाले हैं और बहुत बड़ी बात यहाँ पे निकल के आई है। पंचायतों के प्रधानों ने कहा है, जो खापों के प्रधानों ने, कि यूनियन और सरकार के बीच पेच फंस गया है, दोनों हर धर्मी पे अड़े हुए हैं। कहीं ना कहीं अब जो खापों के जो प्रधान हैं उत्तरी भारत के पूरे के, वो कहीं ना कहीं अब मध्यस्थता करेंगे इसमें और इस फैसले को, इस पेच को कहीं निकालने की कोशिश की, की जाएगी और जल्दी ही यह फैसला हो जाएगा, क्योंकि पंचायतें जो प्रधान हैं वो इन्वॉल्व हो चुके हैं और पहले भी खापों ने राजा महाराजाओं के ज़माने से बहुत बड़े बड़े ऐतिहासिक फैसले किए हैं, तो ये फैसला कुछ भी नहीं है। और खापों ने कहा कि हम बहुत दिन से देखते आ रहे हैं, दोनों हर धर्मी पे अड़े हुए हैं और ये अब खापों पे आ चुका है। किसानों को भी बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है और कहीं सरकार का भी, सरकार भी हमारी है और किसान भी हमारे हैं। उन्होंने कहा कि नुकसान हमारा हो रहा है, हमारे देश का हो रहा है, तो कहीं ना कहीं दोनों को मध्यस्थता करके मनाने की कोशिश की जाएगी और फैसले को जल्दी से जल्दी करवा जाएगा। अब देखते हैं सत्रह तारीख को क्या डिसीजन लेते हैं, यहाँ पे क्या होता है जाट धर्मशाला रोहतक में। हम आपको मिलेंगे सत्रह तारीख को। उससे पहले आप देखते रहिए हरियाणा न्यूज़ चौबीस। नमस्कार, जय हिंद।